आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, PHYSICS और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, so let us solve the given problem. क्या दिया है, ब्रेक की वैल्यू दिया है, कार में ब्रेक अप्लाई करते हो तो एक्सेलरेशन दिया है 5.2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। बिकॉज जैसे ही कार में हम ब्रेक अप्लाई करते हैं तो इस एक्सेलरेशन की वजह से कार की स्पीड डिक्रीज होती है, तो इस एक्सेलरेशन को हम रिटार्डेशन बोलेंगे। Because if the speed of car is decreasing it means acceleration is acting opposite direction of velocity. और हमसे पूछा है कितना मिनिमम टाइम लगेगा सो डेट कार की स्पीड 146 किलोमीटर पर आवर से 90 किलोमीटर पर आवर हो जाए। और इस पूरे स्पीड के रिडक्शन को हमने रिकॉर्ड किया है एक रडार में। हमसे पूछा गया एक्स वर्सेस टाइम और वेलोसिटी वर्सेस टाइम का ग्राफ क्या होगा। तो गाइस जब गिवन प्रॉब्लम का अगर हम एक पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन करें तो हमें वहाँ से भी काफ़ी कुछ क्लियर होने वाला है कि एक्चुअली में हो क्या रहा है। एक्चुअली में गाइज हमने कंसीडर किया है कार की condition at t equal to zero पे, जब कार की हमने पोजीशन मान ली एक्स इक्वल टू जीरो पे, और कार की इनिशियल स्पीड हमें गाइज दे के रखा है डेट इज द 146 किलोमीटर पर आवर। और कार की स्पीड आफ्टर सम टाइम वो कितना टाइम है गाइज हमें नहीं पता, वही हमें फाइंड करना है। जब कार की स्पीड हो जाती है final speed 96 kilometre per hour, this is the speed of the car. और वेलोसिटी की बात करें तो डायरेक्शन हमने राइट वर्ड मान के रखी है। तो गाइज हमसे ये पूछा गया है कि अगर हमने ब्रेक अप्लाई किया तो कार की स्पीड डिक्रीज हुई, इट मीन्स एक्सेलरेशन किधर होगा, अपोजिट टू वेलोसिटी। तो गाइज अगर एक्सेलरेशन की वैल्यू जो कि हमें क्वेश्चन में दिया है, अगर हम क्वेश्चन में बात करें गाइज कि हमें क्या-क्या गिवन है, तो गाइज अगर हम गिवन डेट की बात करें तो गिवन डेट हमें क्या-क्या दे के रखा है। हमें कार का गाइज एक्सेलरेशन बता के रखा है और एक्सेलरेशन की वैल्यू है minus five point two metre per second square. Guys हम माइनस क्यों बोल रहे हैं, जब भी हम वन डी के मोशन को सॉल्व करते हैं क्वेश्चंस को तो हमें कुछ ना कुछ डायरेक्शन लेनी होती है। वेक्टर को ना भी इंक्लूड करें तो भी हमारा काम यहाँ हो जाता है। तो राइट डायरेक्शन को हमने पॉजिटिव और लेफ्ट डायरेक्शन को हमने नेगेटिव रिज्यूम किया। एक्सेलरेशन लेफ्ट में है नेगेटिव, इनिशियल वेलोसिटी है राइट में, that is the positive 146 kilometre per hour. इसी तरीके से वी की बात करें that is given at the 96 kilometre per hour. तो गाइज हम देख पा रहे हैं कि एक्सेलरेशन अगर कांस्टेंट है तो हम मोशन की first equation that is the v equal to U plus A T का यूज कर सकते हैं। और v equal to U plus A T को अगर हम अप्लाई करते हैं यहाँ पे तो हम क्या देख पा रहे हैं, फाइनल वेलोसिटी है 96, u है 146, एक्सेलरेशन की वैल्यू है माइनस फाइव पॉइंट टू, तो यहाँ से टाइम निकलेगा। गाइस जो टाइम होगा that is the minimum time. Guys एक चीज़ हमें ध्यान रखनी है कि वेलोसिटी जो हमें दिया है यहाँ पे किलोमीटर पर आवर में है, इसको मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करना पड़ेगा। और मीटर पर सेकंड में अगर हम इसको कन्वर्ट करना है तो फाइव अपान एट्टीन का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, that is the metre per second. ऐसे ही ninety six into five upon eighteen कर देंगे, ये डाटा हमारा आ जाएगा मीटर पर सेकेंड में। तो गाइज यहाँ से 96 माइनस 146 अपान गाइज हम लिख सकते हैं 5.2। तो गाइज जैसा कि हम देख पा रहे हैं, यहाँ से जैसे हम इस वैल्यू को कैलकुलेट करते हैं तो हम देख पा रहे हैं कि यहाँ से टी मिनिमम की वैल्यू क्या होने वाली है, पॉजिटिव होगा या नेगेटिव होगा। यहाँ से ये होने वाला है डेट इज, और हम एक डाटा और यहाँ पे लिखेंगे that is the five upon eighteen. तो यहाँ से हम इसको अगर कैलकुलेट किए तो that can be written as the fifty into five upon eighteen divide over five point two. Guys यहाँ से टी मिनिमम की जो वैल्यू आने वाली है that is the two point six seven second. तो गाइज इतना मिनिमम टाइम लगेगा अगर कार की स्पीड 146 किलोमीटर पर आवर से कितनी होनी है, 96 किलोमीटर पर आवर। तो गाइज अब सेकंड पार्ट में हमसे पूछा गया है इसका डायग्राम, डायग्राम में एक्स टी और वी टी का डायग्राम हमसे पूछा गया है। तो let us talk about the part of diagram part की अगर हम बात करते हैं गाइज, तो अगर हम बात करते हैं एक्स टी के ग्राफ की, तो डिस्प्लेसमेंट या पोजीशन वर्सेस टाइम का ग्राफ कैसे बनने वाला है। अगर गाइज हम वर्टिकल एक्सिस पे पोजीशन को रिप्रेजेंट कर लें और हॉरिजॉन्टल एक्सिस पे टाइम को रिप्रेजेंट करें, टाइम इन सेकेंड और पोजीशन को हम एक्स इन मीटर लिए हैं। तो गाइज हम थोड़ा सा डिस्कस करेंगे कि अगर हम पोजीशन की इक्वेशन लिखें डिस्प्लेसमेंट की that x equal to U T plus half A T square. तो गाइज हमें पता है कि अगर हम कार की initial position x equal to zero assume किए हैं टी इक्वल टू जीरो पे, तो ग्राफ यहाँ से शुरू होगा। हमें पता है कि रिटार्डेशन है तो गिवन ग्राफ के लिए a is less than zero, इस केस में हमारा जो ग्राफ बनेगा वो पैराबोला बनेगा, और एक्सीलरेशन अगर नेगेटिव है तो पैराबोला कैसा बनने वाला है, डाउनवर्ड, तो डाउनवर्ड पैराबोला यहाँ से ग्राफ बनने वाला है। अब गाइज अगर हम बात करते हैं जैसे जैसे टाइम बढ़ रहा है पार्टिकल का डिस्प्लेसमेंट भी बढ़ता जा रहा है और स्पीड कंटिन्यूसली डिक्रीज होती जा रही है, और हमें पता है एक्स टी ग्राफ का स्लोप स्पीड को बताता है। तो अगर हम इसके ग्राफ की बात करें तो ग्राफ कंटिन्यूसली ऐसे बढ़ता जाएगा बढ़ता जाएगा और कभी ना कभी एक ऐसा टाइम आएगा जब इसकी स्पीड क्या हो सकती है, जीरो भी हो सकती है। हम उस स्पीड की बात नहीं कर रहे हैं, उस पोर्शन की बात नहीं कर रहे हैं। गाइस हमें सिर्फ ये निकालना है कि कार का जो भी हमारा डायग्राम एक्स टी ग्राफ बनेगा वो किसी टाइम इंटरवल में कितना बनेगा गिवन टाइम इंटरवल में। तो डायग्राम कुछ इतना हुआ, that is the downward parabola, और डाउनवर्ड ये टी इक्वल टू जीरो हो गया गाइज। और हम अगर इस पॉइंट पे बात करें कि कार की initial speed at t equal to zero पे यहाँ पे टेंजेंट और स्लोप से पता चल जाएगी, और अगर हम ये किसी टाइम टी पे कार की स्पीड यहाँ पे निकालें तो यहाँ पे टेंजेंट खींच के पता चल सकती है। ये तो हो गया एक्स टी का डायग्राम। और गाइज अगर हम बात करते हैं सी पार्ट में, ये इसी में सेकंड पार्ट में वीटी का ग्राफ पूछा गया है। वीटी ग्राफ कैसे बनने वाला है? तो गाइस अगर हम वीटी के ग्राफ की बात करें, वेलोसिटी टाइम ग्राफ, तो वेलोसिटी टाइम ग्राफ के लिए हमें वीटी की इक्वेशन लिखनी पड़ेगी, that is v equal to u plus a t. We can say that guys कि जो वेलोसिटी है हमारी, एक्सीलरेशन यहाँ पे हमारा नेगेटिव है गाइस, हमें पता है, तो equation v equal to u minus a t, that is the much similar to y equal to m x plus c which represent a straight line. और अगर इसी कंसेप्ट से हम इसको यहाँ पे एडजस्ट करें, that is the minus a t plus u, इसका मतलब एक स्ट्रेट लाइन ग्राफ बनने वाला है। अगर हम वर्टिकल एक्सिस पे वेलोसिटी और हॉरिजॉन्टल एक्सिस पे टाइम को रिप्रेजेंट करें तो हमें पता है कि स्लोप नेगेटिव है, और अगर स्लोप नेगेटिव है तो ऑब्ट्यूज एंगल बनाएगी लाइन, स्ट्रेट लाइन। तो गाइस हम यहाँ से इसका ग्राफ अगर ब्लैक पेन से दिखाते हैं कि इनिशियल वेलोसिटी हमारे कार की कितनी है 146, और किसी टाइम के बाद वेलोसिटी कितनी होने वाली है, डेट इज द 90। तो अगर इस ग्राफ को हम यहाँ पे रिप्रेजेंट करते हैं गाइस तो कैसा बनने वाला है, लेट अस सी कि हमने ग्राफ को एक स्ट्रेट लाइन से शो कर दिया। ये गाइस ग्राफ हो गया हमारा किसका, वेलोसिटी वर्सेस टाइम का। ये t इक्वल टू जीरो पे बताया गया है स्पीड कार की, that is the 146 kilometre per hour. ये किलोमीटर पर आवर में है, जिसको मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट कर सकते हैं, और अगर ना कन्वर्ट करें तो हम स्पीड को यू बोल दिए, और किसी टाइम पे वो टाइम हमने गाइस निकाल लिया है, that is the 2.67 second. उस सेकंड के बाद कार की वेलोसिटी कितनी हो जाती है, डेट इज द वी हो जाती है। तो गाइस यहाँ से हमने वी टी डायग्राम भी देखा, एक्स टी डायग्राम भी देखा और कंप्लीट प्रॉब्लम।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।